Hello friends, welcome to Wit Above Par. और देखिए RELIANCE के रिजल्ट आ गए हैं, तो most awaited result of stock market, क्योंकि ये मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से स्टॉक मार्केट की सबसे बड़ी कंपनी है। नाउ अब देखिए क्या हुआ, पिछले एक हफ्ते के अंदर बहुत ही शानदार तेजी RELIANCE के स्टॉक ने दिखाई है। थर्टींथ ऑफ जुलाई को इस वाली पर्टिकुलर कैंडल पर, ये जो रेड कैंडल आप देख रहे हैं, यहां पर मैंने वीडियो बनाई थी। इस स्टॉक ने आप ये देखिए लगातार एक डाउन ट्रेंड दिखा रखा था। ये ग्रीन लाइन है 200 डेमा, इसके नीचे तकरीबन एक से डेढ़ हफ्ता हो गया था इसको ट्रेड करते वक्त। मैंने उस वीडियो में डिस्कस किया था आपसे कि देखिए अगर इस स्टॉक को फर्दर नीचे निकलना होता तो ये डेफिनेटली इन लेवल पर आकर कंसोलिडेट ना होता। कहीं ना कहीं यहां पर जो एनर्जी एक्यूमुलेट हो रही है ये इस स्टॉक को ऊपर की तरफ जरूर धकेलेगी। और ये रेजिस्टेंस की लाइन मैंने उस वीडियो में भी मार्क करी थी, आपको याद होगा। मैंने कहा बहुत जल्दी ये रेजिस्टेंस की लाइन क्रॉस होकर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट यहां पर देखने को मिल सकता है। और जो लेवल थे इसका, जो ये कंसोलिडेशन वाले जो सपोर्ट लेवल थे वो थे 2365 के, तेईस सौ पैंसठ रुपए का आपको स्टॉप लॉस लगाना था। इनफैक्ट इसके नीचे का स्टॉप लॉस आपको लगाना था एंड पोजीशंस को कैरी ऑन करते हुए दिखाई देता है ये स्टॉक। अब यहां से हुआ क्या है कि देखिए बहुत अच्छी तेजी बनी है। अगर आप ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई की कैंडल के ऊपर देखें, जो लोएस्ट लेवल थे वो 2373 के थे, तेईस सौ तिहत्तर, टू थ्री सेवन थ्री के थे। एंड रिसेंटली इसने जो एक हाई लेवल दिखाए थे, अभी मैं आपको दिखा रहा हूं, ये है ट्वेंटी, ट्वेंटिएथ ऑफ जुलाई के एंड ये हाई लेवल से 2542 के, फाइन, 2542 के। हालांकि ये जो गैप अप मिला था बहुत शानदार, ये तब था कि विंडफॉल टैक्स के अंदर सरकार ने कुछ कटौती करी थी। पहले 23,000 पर टन के आसपास करता, उसको रिड्यूस करके तकरीबन 17 या 18,000 के आसपास कर दिया था उसको। तो एक अच्छा खासा गैप अप यहां पर देखने को मिला था। Now the condition is that कि 2373 से लेके 2542 तक एक अच्छा खासा राइज इस स्टॉक ने दिखा दिया है एंड रिजल्ट आने से ठीक पहले इस स्टॉक ने 200 डेमा को क्रॉस कर लिया है। तो ये दो बड़ी पिक्चर है जो आपको सामने रखनी चाहिए टू हंड्रेड, इसमें RELIANCE के अंदर अगर कोई भी पोजीशंस बना रहे हैं तो। RELIANCE के रिजल्ट आए हैं उन्नीस हजार कर-, उन्नीस हजार करोड़ का PROFIT इनको रहा है। अब अगर आप एनालिस्ट की बात सुने तो उनके हिसाब से प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो तकरीबन 23,000 करोड़ रहनी चाहिए थी, फाइन, लेकिन ये रही है 19,000 करोड़। और हमने देखा है कि मैक्सिमम कंपनीज स्टॉक मार्केट के ऊपर ESTIMATES, इस स्ट्रीट के ESTIMATES के हिसाब से परफॉर्म करती हुई नजर आती है रिजल्ट के बाद में। तो यहां पर क्या हुआ, एस्टिमेट बीट नहीं कर पाई RELIANCE. लेकिन इसके अलावा अगर आप ऑल सेक्टर्स देखें तो सारे ग्रीन में है। एआरपीयू बढ़ गया है इनका RELIANCE जियो के अंदर। जितने भी सेगमेंट में काम करते हैं वहां पर एक अच्छा खासा रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिली है, इसलिए इन्होंने इस बार अब तक की हाईएस्ट रेवेन्यू ग्रोथ देखी है 2.23 लाख करोड़ की यहां पर आपको रेवेन्यू कलेक्शन देखने को मिला है। अगर हम लोग कंसोलिडेटेड बेसिस पर RELIANCE की बात करें तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मार्क है। अब यहां पर किस टाइप का मूव बन सकता है इन सारे बेसिस के ऊपर कि RELIANCE एक बार के लिए तो नीचे का डिप दिखा सकता है, RELIANCE एक बार के लिए छोटी मोटी गैप डाउन या नीचे का डिप दिखा सकता है एंड then फिर इंट्राडे में आपको रिकवरी भी देखने को मिल सकती है।
यानी कि RELIANCE के अंदर जो स्टॉक प्राइस इस वक्त है, जो स्ट्रक्चर इस वक्त डेवलप्ड है, वो 200 डेमा को सपोर्ट देगा, यानी कि 200 डेमा एक सपोर्ट का काम कर सकता है यहाँ पर। एंड एग्जैक्टली अगर आप देखें कहां पर आ रहा है, तो ये 200 डेमा की जो लाइन है हमारे पास में 2465 के ऊपर आ रही है। तो आपको किसी भी कंडीशन में अपने स्टॉप लॉस को 2465 के नीचे प्लेस करके रखना है, 10-15 रुपए नीचे। अगर स्टॉक इसको नीचे की तरफ निकाल रहा हो डिसाइसिवली, तो आपको यहां से एग्जिट कर देनी है पोजीशन। एंड डिसाइसिवली मैं समझता हूं कि देखिए अगर क्लोजिंग टू क्लोजिंग बेसिस पर 2465 के नीचे क्लोज हो रहा हो तब घबराने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज इंट्राडे में ये डेफिनेटली थोड़ी बहुत गिरावट दिखा के और अगले दिन माइट भी आ, काफी अच्छे मूव दिखा सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी कि ये जो यहां पर जोन क्रिएट हुआ है, ये जोन को आप ध्यान से देखिए। देखिए समझना क्या जरूरी है कि इस जोन के अंदर हुआ क्या है। इस जोन पर आने के बाद में RELIANCE के अंदर बाइंग आई है, फाइन, तो ये बन गया है बाइंग जोन। अब बाइंग जोन के अंदर वापस से अगर आता है तो उसको सपोर्ट मिलेगा कि रेजिस्टेंस मिलेगा? जाहिर सी बात है कि सपोर्ट मिलेगा, इसको यहां पर नकारा नहीं जाएगा। अगर ये इन लेवल के अंदर आता भी है तो भी डेफिनेटली इसको यहां से बाइंग ही मिलेगी, ये और फर्दर नहीं गिरेगा। ये पॉइंट आपको नोट करके रखना चाहिए। लेकिन जो शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हैं उनके लिए मैंने बोला कि चौबीस सौ पैंसठ का वो स्टॉप लॉस लगा के रखें। यहां पर भी आप ये देखिए कि स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा मूव बन सकता है और ये स्टॉक आने वाले टाइम में 2542 के जो हाई लेवल्स के ऊपर अभी इसने रेजिस्टेंस फेस किया है, इसको निकाल के ऊपर की तरफ जा सकता है। ये 2542 अभी का रेजिस्टेंस लेवल नहीं है, आप ये देखिए प्रीवियसली भी इसने इन्हीं लेवल्स के ऊपर रेजिस्टेंस फेस किया था। तो ये एक बार अगर क्रॉस करेगा, इसको मोमेंटम में करे, चाहे आने वाले 2-3 दिन के अंदर करे, धीरे धीरे करे, तो फिर एक बड़ी तेजी की पॉसिबिलिटी आपको यहां पर रखनी चाहिए RELIANCE के अंदर। और जो डाउन साइड थी वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड है और ऑलमोस्ट बॉटम आउट ये स्टॉक हो चुका है इस जोन के अंदर। तो अगले लेवल्स अगर मुझे लेने हो तो मैं क्या लूंगा, मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले अगले लेवल्स आपको 2650 देखने को मिल सकते हैं, जो प्रीवियसली इस स्टॉक के लिए रेजिस्टेंस का काम किया करते थे। लेकिन फाइन, लेकिन मैं ये मानता हूं कि आपको करना क्या है, आप यहां पर बेसिकली लगाएं एक, अ, फिबोनाची रिट्रेसमेंट एंड वहां से हम लोग पता लगाएंगे कि अगले टारगेट इस स्टॉक के लिए क्या हो सकते हैं। तो ये देखिए मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट यहां पर प्लॉट कर दिया है। अब फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से आप देखिए तो यहां पर क्या सिचुएशन मुझे नजर आ रही है कि इस स्टॉक के अंदर 200 डेमा एक्चुअली में ये जो, ये जो एरिया है, फाइन, ये जो मैंने अभी मार्क किया था 2465 का, ये एरिया एक बहुत स्ट्रांग सपोर्ट का काम करेगा। सिर्फ सपोर्ट का नहीं, बहुत स्ट्रांग सपोर्ट का। क्यों करेगा? क्योंकि 23.6%, 23.6% के फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स भी इन्हीं, इन्हीं के ऊपर कॉन्साइड करते हुए नजर आ रहे हैं। It means what कि ये एरिया ऑफ कॉन्फ्लुएंस है, ये एरिया ऑफ कॉन्फ्लुएंस है, यानी कि ये और भी स्ट्रांगली एक्ट करेगा जिस पोजीशन में ये भी है। तो ये भी सपोर्ट की पोजीशन में, तो यानी कि और स्ट्रांगली सपोर्ट का काम करेगा। इसलिए किसी भी कंडीशन में इसका निकल जाना एक नेगेटिव संकेत होगा टेम्परेरीली, और इसके ऊपर बाउंस लेके ऊपर की तरफ निकल जाना एक पॉजिटिव संकेत होगा कि इस बार इस वाले जोन को क्लियर करके ऊपर की तरफ जाएगा। फाइन, ये तो हो गई एक बात। अब इमीडिएटली अगर मुझे कोई ये पूछे कि सर आप इस फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से क्या टारगेट मानते हैं, तो ये 50% के जो रिट्रेसमेंट जोन है, 50% के रिट्रेसमेंट जोन मेरे पास में देखिए कहां पर आ रहे हैं, ये मेरे पास में आ रहे हैं तकरीबन 2590 के। फाइन, ये वाले जोन की मैं बात कर रहा हूं, 2590 के, और ये इसका पहला टारगेट आप ले सकते हैं। यानी कि अगर स्टॉक नीचे की तरफ आके वापस से घूमता है then वो स्ट्रेंथ लेके अपने साथ ऊपर की तरफ आएगा, और जब स्ट्रेंथ लेके ऊपर की तरफ आएगा तो ये 38.2% के रेजिस्टेंस लेवल को क्रॉस करने की हिम्मत डेफिनेटली उसके अंदर होगी, एंड then वो टारगेट जो है 2590 की तरफ देखेगा, क्योंकि देखिए ये रेजिस्टेंस ऑलरेडी एक बार एक्ट हो चुका है। यहां पर अगर जिटरनेस आएगी भी तो भी मुझे लगता है बहुत लंबे टाइम तक नहीं रुकेगा, इसको क्रॉस करके अगले रेजिस्टेंस की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो मेरे हिसाब से अगला जो टेम्पररी रेजिस्टेंस है वो 2590 रुपए का है। तो 2590 रुपए it means 2600 जो हमने अभी ऑलमोस्ट देखा ही था, उस लेवल के लिए आपको अपने टारगेट बनाने चाहिए शॉर्ट टर्म के हिसाब से। स्टॉप लॉस मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, 2460 के आसपास आपको स्टॉप लॉस लगा के चलना है। एंड बाकी के हिसाब से अगर आप देखें, फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से अगर आप देखें, हर तरीके से स्टॉक के अंदर ऊपर की डायरेक्शन ही आपको सजेस्ट होती हुई नजर आएगी। इस ट्रेंड लाइन का ऊपर की तरफ ब्रेक करना ये एक्चुअली में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था जिसने यहां पर ब्रेकआउट ला दिया। एंड ब्रेकआउट क्यों कंफर्म हुआ, क्योंकि यहां पर 200 डे में भी हमारा क्रॉस होते हुए दिखाई दिया अपसाइड के अंदर। नाउ हम लोग जरा आरएसआई के हिसाब से भी देख लेते हैं क्या सिचुएशन है। आरएसआई बहुत ही ज्यादा एक्साइटमेंट मोड में है, अप्रोक्सीमेटली 55 के आसपास के लेवल्स आपको यहां पर नजर आ रहे हैं आरएसआई के। Direction and levels both are quite positive और ये मोमेंटम जारी रखने के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होंगे। तो यहां पर ओवरऑल सिचुएशन अभी भी पॉजिटिव है। RELIANCE के अंदर पिछले एक हफ्ते में जो तेजी बनी है वही जारी रह सकती है आने वाले इस हफ्ते में भी। आपको सिर्फ राइट टाइम पर एंट्री और एग्जिट लेनी होगी। तो मेरे हिसाब से RELIANCE के रिजल्ट कोई बहुत ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं डालेंगे इस स्टॉक के ऊपर। मैंने उस वीडियो में आपके साथ में वीकली चार्ट्स के ऊपर भी एक डिस्क्रिप्शन दिखाया था, आपको एक टेक्निकल एनालिसिस करी थी और आपको बताया था कि देखिए ये जो डबल टॉप का फॉर्मेशन है ये तब सक्सेसफुल होगा अगर ये 2365 के लेवल क्रॉस हो जाते हैं नीचे की तरफ तो। एंड यहां पर आप देखिए जो कैंडल की फॉर्मेशन थी, मैंने आपको बताया था ग्रेवस्टोन डोजी कैंडल की फॉर्मेशन देखने को मिली थी लास्ट टू लास्ट वीक के अंदर, इस पर्टिकुलर वीक की हम लोग बात करें। There after यहां पर फिर से एक इसी टाइप की कैंडल बनी जिसमें बहुत ज्यादा नेगेटिविटी नहीं थी, यानी कि इन दोनों कैंडल्स ने एक बेस बना लिया था 2365 के ऊपर एंड यहां से फिर इसको एक अच्छा खासा पुश मिला है अपसाइड में।
अब इस कैंडल को आप देखें, यानी कि इस पर्टिकुलर कैंडल को जो फ्राइडे को क्लोज हुई है, ये एक बहुत लॉन्ग बॉडीड कैंडल है। हालांकि विक काफी बाहर निकल रहा है, हम लोग ये टेक्निकली नहीं कह सकते कि उतनी ज्यादा स्ट्रांग है जितनी स्ट्रांग एक फुल बॉडी कैंडल होती है, यानी कि उसके अंदर विक नहीं होती। बट स्टिल यहां पर देखिए जो ये डिस्टेंस कवर किया है इसने 2400 से नीचे का डिस्टेंस था 2365 से लेके, एंड ऊपर देखिए 2542 का भी हमने देखा डिस्टेंस जो कवर किया है, ये काफी बड़ा डिस्टेंस है। एंड इसके बीच में अगर ये नीचे आता भी है तो इसको सेवरल प्लेस पर अलग-अलग सपोर्ट मिलते हुए दिखाई देंगे। यानी कि देखिए टेक्निकली इसमें मैं आपको समझाता हूं, जब यहां पर बाइंग एक्शन देखने को मिला दो वीक की कैंडल्स के बाद में, तो लोगों को क्लियरली लग गया कि देखिए अब यहां पर एक ब्रेकआउट आ गया। फाइन, इस लेवल को क्रॉस करते ही ब्रेकआउट यहां पर क्लियरली आता हुआ दिखाई दिया। अभी हमने देखा 200 डे में भी क्रॉस हो गया था। तो फिर उसके बाद क्या हुआ, हर एक लेवल पर हमें बाइंग देखने को मिली है। हम क्यों कह सकते हैं कि हर एक, हर एक लेवल पर बाइंग देखने को मिली है, क्योंकि अगर बाइंग नहीं होती तो डेफिनेटली ये ग्रीन कलर की कैंडल ना बनती और इतना बड़ा मूव ना आता, फिर एक रेड कलर की कैंडल बनती, इस टाइप के, अ, वीकली चार्ट्स के ऊपर वॉल्यूम के बार ना बनते। तो यहां पर हर लेवल पर बाइंग हुई है, इसका प्रूफ कौन दे रहा है, वॉल्यूम्स दे रहे हैं, और ये ग्रीन कैंडल खुद देती हुई नजर आ रही है। इसकी हाई जो है प्रीवियस कैंडल से ऊपर है, क्लोजिंग जो है प्रीवियस कैंडल के हाई से ऊपर है। तो ये सारे के सारे इंडिकेशन बता रहे हैं एक डाउन ट्रेंड के बाद में कंसोलिडेशन जो आया है उसने नीचे की गिरावट को ट्रैप कर लिया है एंड फर्दर यहां पर फिलहाल कोई गिरावट नहीं देखने को मिल सकती। I am not talking about this thing कि ये स्टॉक 2800 एंड प्लस के लेवल्स पर चला जाएगा, बट डेफिनेटली इन लेवल से तकरीबन 150 से 200 पॉइंट का मूव आप यहां पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जिस टाइप की सिचुएशन अभी भी बनी हुई है स्टॉक मार्केट्स के अंदर। ये मेरा एनालिसिस है देखिए RELIANCE के ऊपर। I hope ये आपको समझ में आया होगा। कोई भी क्वेश्चन रहे आप मुझसे, अ, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टा पर पूछ सकते हैं, ट्विटर पर पूछ सकते हैं। मैं आपकी क्वेरी को रिप्लाई करने की कोशिश पूरी तरीके से करूंगा। और अगर आप ट्रेड लेना चाहें तो इसके ऊपर ले सकते हैं, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाकर। एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं, I am holding no positions in cash और F and O section in Reliance Industries. फिर भी अगर कोई डाउट हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय जरूर लीजिएगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलता हूं बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.